आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। प्रदेश में मुख्यमंत्री चयन के लिए भोपाल से लेकर नईदिल्ली तक सरगर्मियां जारी हैं। भारतीय जनता पार्टी ने आज प्रदेश में मुख्यमंत्री बनने वाले नेताओं का चुनाव करने के लिए विधायक दलों की बैठकों की निगरानी के लिए केंद्रीय पर्यवेक्षकों की नियुक्ति की है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, भाजपा अन्य पिछड़ा वर्ग मोर्चा प्रमुख के लक्ष्मण और राष्ट्रीय सचिव आशा लाकड़ा पर्यवेक्षक बनाए गए हैं। इसी तरह राजस्थान में नए मुख्यमंत्री के लिए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, सांसद सरोज पांडे और पार्टी महासचिव विनोद तावड़े पर्यवेक्षक होंगे। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा, केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल और पार्टी महासचिव दुष्यंत कुमार गौतम छत्तीसगढ़ में पर्यवेक्षक बनाए गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायतों के उप निर्वाचन के लिए घोषित कार्यक्रम के अनुसार अधिसूचना 15 दिसंबर को जारी की जाएगी। नामांकन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तारीख 22 दिसंबर रहेगी। नामांकन पत्रों की समीक्षा 23 दिसंबर को और 26 दिसंबर तक उम्मीदवार अपने नाम वापस ले सकेंगे। इन पंचायतों के उपचुनाव के लिए मतदान 5 जनवरी को सुबह सात बजे से दोपहर तीन बजे तक होगा, जिसके तुरंत बाद उसी मतदान केंद्रों पर पंच के पदों की गणना की जाएगी। सरपंच और जनपद पंचायत सदस्य और जिला पंचायत सदस्य के मतों की गणना विकासखंड मुख्यालय पर ईवीएम से 9 जनवरी को सुबह आठ बजे से की जाएगी। झाबुआ जिले में तेरह पंच, दो सरपंच और एक जनपद पंचायत सदस्य के लिए उप निर्वाचन किया जाएगा। ग्वालियर जिले में बन्हेरी ग्राम पंचायत के सरपंच और कुल 411 पंच के पदों पर चुनाव होगा। शिवपुरी जिले में कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी ने 108 पंच पदों के नाम निर्देशन प्राप्त करने के लिए संपूर्ण विकासखंड हेतु रिटर्निंग ऑफिसर और सहायक रिटर्निंग ऑफिसर की नियुक्ति की है। प्रदेश के साथ ही शिवपुरी में नेशनल लोक अदालत का आयोजन कल 9 दिसंबर को किया जाएगा। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण नई दिल्ली और राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जबलपुर के निर्देशानुसार इसका आयोजन 25 खंडपीठों के माध्यम से किया जा रहा है। इस लोक अदालत में सभी प्रकार के समझौता योग्य प्रकरणों जैसे सिविल, फौजदारी, विद्युत, परिवार विवाद, श्रम, मोटर दुर्घटना, भू अर्जन और राजस्व आदि का आपसी राजीनामा और समझौते के आधार पर निराकरण किया जाएगा। इसके अलावा चेक बाउंस, धन रिकवरी, विद्युत संबंधी कर और जल कर आदि के पूर्व मामलों का निराकरण भी किया जाएगा। उच्च न्यायालय और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के निर्देशों के बाद एक अप्रैल 2019 पूर्व खरीदे गए सभी श्रेणी के वाहनों में एचएसआरपी नंबर प्लेट अनिवार्य रूप से लगाया जाना है। इसके लिए अंतिम तारीख 15 दिसंबर 2023 है। खंडवा के अतिरिक्त क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी ने बताया कि वाहनों पर एचएसआरपी नहीं लगे होने पर नियमानुसार चालानी कार्रवाई की जाएगी। हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाए जाने हेतु एजेंसियां, डीलर को सरकार ने अधिकृत किया है। इसके लिए W W W dash book my H S R P dash com पर ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने समस्त नगरीय निकायों को ठंड के मद्देनजर व्यापक इंतजाम करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि समस्त आश्रय स्थलों और सार्वजनिक स्थलों में ठंड से बचाव के लिए अलाव की व्यवस्था की जाए। मोबाइल वैन के माध्यम से रात्रि के समय फेरे लगाकर बेघरों को आश्रय स्थल तक सुविधाजनक तरीके से पहुंचाना सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने पिछले दिनों भोपाल के शाहजहानी पार्क स्थित रैन बसेरा का निरीक्षण किया था। श्री चौहान ने आश्रय स्थल में रुकने वाले हितग्राहियों के मेडिकल चेकअप की समुचित व्यवस्था करने और हेल्पलाइन नंबर और आश्रय स्थल में पदस्थ मैनेजर और केयर टेकर के नंबर सार्वजनिक स्थल पर प्रदर्शित किए जाने के निर्देश भी दिए हैं। इसी बीच प्रदेश में आज कुछ ठंड से राहत दिखाई दे रही है। मौसम विभाग ने भोपाल और इसके आसपास के क्षेत्रों में कोहरे छटने और न्यूनतम तापमान के पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक रहने का अनुमान जताया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पश्चिम रेलवे के महाप्रबंधक अशोक कुमार मिश्र ने कल रतलाम मंडल के दाहोद रतलाम खंड पर संरक्षा और सुरक्षा मानकों और यात्री सुविधाओं का जायजा लिया। डिंडोरी जिले के सिमरिया तिराहे के पास तीर्थयात्रियों से भरी यात्री बस पलट गई। हादसे में एक यात्री की मौत हो गई, जबकि आठ यात्री घायल हो गए। टीकमगढ़ जिले में नेहरू युवा केंद्र द्वारा शासकीय कन्या महाविद्यालय में युवा उत्सव कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। कल प्रधानमंत्री की पंच प्रण थीम पर प्रतियोगिताओं का आयोजन किया गया। और धार विधानसभा चुनाव में अधिकृत प्रत्याशी के विरुद्ध कार्य करने को लेकर भारतीय जनता पार्टी जिला अध्यक्ष ने धार नगरपालिका अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और पांच अन्य पार्षदों को भाजपा से छह वर्षों के लिए निष्कासित किया है। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।